पिछले जो रिजनिंग के जितने भी पाँ सेशन थे 1,2,3,4,5 उन में हमने semantic analogy के दो parts देखे थे generally वो एक ही part था मैंने आपको sermon declined analogy के basics में बताया था कि यह 3 तरह की होती है Semantic analogy जो होती है यह 3 तरह साध्रश्यता है इसे हिंदी में साध्रश्यता कहता है analogy को उसमें words और numbers और figures के बीच में जो similarity है उसको हमें एक find out करना पड़ता है एक logic को हमें दूड़ना पड़ता है जो कि हमने 5 session में देखा था मैंने आपको बताया था basics में कि semantic analogy three types की है word analogy, numerical analogy, third, figural analogy word analogy में words होते हैं, word series होती हैं बहुत सारी words होते हैं, आपस में एक दूसरे से interconnected होते हैं हमें उन दोनों के बीच में logic find out करना पड़ता है और तीसरा word या जिसे कहते हैं succeeding word या succeeding word series हमें बतानी होती है जिसमें हमने देखा कि हमें alphabets की positions और उनके reverse pair के बारे में knowledge होनी चाहिए second जो part है इसका वो है symbolic और numerical analogy जिसको हम आज discuss करेंगे और ये खतम होने के बाद हम figural analogy में आएंगे जिसमें हम figures दे रखे होते हैं question figures और हमें logic find out करके answer figures बताने होते हैं तो आज का जो ये session है वो symbolic और numerical analogy पर है तो हम start करते हैं इसको और जो channel पे मेरे नए हैं उन सबसे पहले मैं आप सबसे request करूँगा कि मेरे पिछले sessions ज़रूर देखे हैं 12345 reasoning के जो sessions है semantic analogies पे मेरे चैनल पे सारे वीडियो अप्लोड हैं इसके 12345 सारे वीडियो आप देखें जो भी problem है जो भी queries हैं आपके आप मुझे email कर सकते हैं नीचे description में मेरा email address भी दिया हुआ है और मेरे चैनल को आप subscribe कर लें ताकि मेरे जो latest videos हैं वो आप तक पहुशते रहें चलो अब इस session को हम start करते हैं तो देखिए symbolic और numerical analogy में होता क्या है आपको इसमें कुछ नहीं करना अगर आपने word analogy को अच्छी तरह से समझा है तो word analogy इसने अच्छी तरह से समझ लिए उसने reasoning का एक बहुत बड़ा part complete कर लिया यहां कि word analogy में काफी आपको मेहनत करनी पड़ती है word analogy में बहुत सारी word series होती है और आपको पता करना पड़ता है कि उनकी position क्या है तो हम पहले word series को number codes में लिखते हैं उनकी position का जो number code होता है जैसे a1 position पे आता है जैसे a,b,c,d एक word series है तो हमें इसका number code में क्या लिखूंगा 1,2,3,4 तो हमें यहां double काम करने पड़ते हैं कि word series पे words की position लिखनी पड़ती है फिर हर word का दूसरे word के साथ क्या logic है वो find out करना पड़ता है तो अगर जिसने word analogy को अच्छी तरह से समझ लिया वो symbolic analogy और figural analogy को बहुत अच्छी से समझ सकता है यह बहुत आसान चीज है कोई hard चीज नहीं है और आसानी से इसमें 100% marks कोई भी competition में achieve कर सकते हो अगर आपने अच्छी practice की हुई है और हमने पिछले sessions में काफी बहुत सरी practice की थी word analogy की और मैं यह कह सकता हूँ कि काफी part हमने यह यानी इसका most of the part word analogy का हमने हर तरह के question करके complete कर लिया अब यह बहुत जो part है symbolic और numerical analogy का इसमें हम सबसे बहुत बेसिक का समझेंगे basic बस इतना ही है कि आपको numbers दे रखे होते हैं और आपको next number जो question mark की जगे होता है वो आपको पता करना है वो आपको find out करना है जैसे कि यहाँ पर एक example दे रखा है 618 ratio proportion 4 ratio question mark तो यह पूछ रहा है कि question mark की जगे क्या आएगा यह आपसे पूछ रहा है यह जो question mark है इसकी जगे कौन सा number आएगा तो सबसे पहले हम 6 और 18 के बीच में relation देखेंगे 6 और 18 का क्या आपस में क्या relation है देखिए 6 और 18 यह किस logic से एक दूसरे से interconnected है तो आप एक चीज़ समझते हो 6 त्रीजा कितना होता है 6 त्रीजा 18 होता है अगर मैं पहला logic लगाऊ मेरा जो first logic है first logic मेरा यह कहता है कि 6 की table में 18 कितने times आता है 3 times आता है क्योंकि 6 त्रीजा कितने होते है 18 होते है तो इस logic के according 4 त्रीजा कितना होना चाहिए 12 होना चाहिए तो 4, 3 is equal to 12 बट यहाँ पर 12 option नहीं है तो मैं यह logic apply नहीं कर सकता कि मैं 6 को 3 से multiply किया तो 18 आ गया यह तो सही हो रहा था है यहाँ पर पट 4 को 3 किस से multiply करेंगे तो 12 आएगा तो इस तरह से यह logic apply यहाँ पर नहीं हो रहा अगर हम 6 को 2 times multiply करें 6 के square का क्या मतलब है 6 multiplied by 6 equals to 36 अब इस 36 जो answer आया है उसको हम अगर 2 से divide कर दें 36 को किसे divide कर दें 2 से divide कर, 36 divided by 2 36 को हमने 2 से divide किया तो क्या आया, 18 आया तो यहाँ पर यह logic अगर देख सकते हैं work करता है और हमारा क्या answer इससे आपाता है मैंने क्या logic लगाया कि जो 6 जो first number दे रखा है यहाँ पर जो आप देख रहे हैं first number है 6 यह जो first number आपको sorry यह जो आपको first number नजर आ रहा है यह 6 यह वाला 6 18 से किस तरह related है इस तरह related है इस तरह यह logic हमने यहाँ पर पूरा निकाल लिया यहाँ पर यह logic हमने apply कर लिया कि 6 को 2 जे 6 का जो square होता है 36 उस 36 का अगर हम half करेंगे तो हमरे पास क्या आएगा 18 तो इस logic के according हमें 4 का क्या करना पड़ेगा 4 का भी square करना पड़ेगा 4 का अगर हम square करें 4 का क्या करेंगे हम square करेंगे तो 4 का square हमारे पास क्या होता है 4 का square हमारे पास होता है 16 4 का square हमारे पास क्या होता है 16 और अगर मैं 16 का half कर दू क्या कर दू 16 जो है इसका मैं क्या कर दू half कर दू मतलब कि 16 divided by 2 कर दू तो मेरे पास क्या आएगा 16 divided by 2 is equal to 16 को 2 से divide कर तो हमारे पास क्या आता है हमारे पास आता है 8 16 divided by 2 हमारे पास क्या आता है 8 तो हमारे पास answer क्या आ रहा है 8 आ रहा है तो कौन सा option सही होगा C option यहापर सही होगा तो यह logic हमने यहापर apply किया logic समझ में आया, क्या logic था इसमें, तो हमने जो logic लगाया, कि six का square करो, six का square क्या होगा, 36 होगा, 36 का half करेंगे तो कितना हैगा, 18 आएगा, यहाँ पर यह logic वर्क कर रहा है, तो इसी तरह मैंने यहाँ पर मुझे बताना था, कि four के बाद अगला कौन आएगा, तो मैंने इन दौना की लगाया ये वाला जो लोजिक है, मैंने इसको 4 के लिए लगाना है, तो मैंने 4 के लिए कैसा apply किया, मैंने 6 का square किया था तो मैंने 4 का square कर दिया 4 का square क्या होता है 16 होता है 16 का half किया 16 का half किया कितना आया 8 आया 16 का half आया 8 आया तो मेरे पास answer क्या आ रहा है option C बिलकुल सही आ रहा है तो इसका answer क्या हो जाएगा C option उसी तरह यह वहला जो question है 5 11 2 5 6 5, 11, 2, 5, 6 में क्या आपको पूछ रहा है यह कुशन मार के जगे आपको नंबर बताना है तो आप देखिए यह थोड़ा सा ट्रिपिकल है इसमें आपको नंबर सीरीज से पूरी पूरी देखनी पड़ेगी और उनके बीच में क्या लॉजिक बेटर है हर नंबर का क्या आपस में दूसरे से क्या कनेक्शन है यह आपको पता होना चाहिए देखिए पहले दो नंबर देखे तो 5 और 11 है नेक्स पेर देखें तो 2 और 5 है अगला पेर देखें तो 6 और यह कुशन मारके अब इस कुशन मारके जगे क्या आएगा यह आपको यहाँ पर बताना है तो देखो पहला पेर अगर मैं देखो 5 और 11 इनके बीच में क्या रिलेशन आ रहा है देखिए 5 जो होता है 5 को अगर मैं किस से multiply करूँ 2 से multiply करूँ 5 multiply by 2 is equal to कितना होता है 5 multiply by 2 is equal to सब जानते है 5 को 2 से multiply करते तो हमारे पास क्या आता है 10 आता है 5 को 2 से multiply करते तो हमारे पास क्या आता है 10 आता है अगर मैं 10 में क्या जोड़ दूँ अगर मैं 10 में 1 जोड़ दू 10 प्लस 1 is equal to मिरे पास क्या आएगा 10 प्लस 1 equal to कितने होते हैं 11 होते हैं 10 प्लस 1 is equal to 10 प्लस 1 is equal to 11 तो मिरे पास क्या आएगा 11 आएगा तो यहाँ पर यह logic यहाँ पर बैट रहा है यहां पर 2 है और अगला 5 है तो 2, 2 जा 4 होते हैं 2 को अगर मैं 2 को अगर मैं किस से multiply करूँ 2 से multiply करूँ 2 multiply by 2 sorry थोड़ा सा मारकर अच्छी तरह वर्क नहीं करता क्योंकि मैं इसके लिए pad ही यूज करता हूँ जो हमारा keyboard है वो यूज कर लिता हूँ तो logic हमें क्या लगाना है 5 multiply by 2 is equals to 10 पहले जो नमबर से पहले जो दो नमबर है आपने देखे पहले जो दो नमबर है 5 और 11 5 और 11 का क्या relation है कि अगर मैं 5 को 2 से multiply करूँ तो मिरे पास क्या आता है 10 और अगर मैं 10 में क्या जोड़ दूँ प्लस 1 जोड़ दूँ तो मेरे पास क्या आएगा 11 आएगा तो ये logic यहां पर work कर रहा है पहला नमबर 5 है उसका double का एक जादा 5 के double का एक जादा क्या आता 11 तो 5 टूज है 10 10 प्लस 1 11 तो 5 11 ये एक pair बना दूसरे का क्या logic है 2 टूज है कितने होते हैं 4 होते हैं सब जानते हैं कि 2 multiplied by 2 is equal to 4 और अगर इस 4 में अगर हम 1 जोड़ दे तो हमरे पास क्या आएगा 5 आएगा तो ये logic यहां पर भी work कर रहा है 2 और 5 2 के बाद क्या रहा है 5 आ रहा है मतलब 2 का double 2 2's are 4 और उसके बाद 5 तो ये 6 के बाद क्या आएगा आप सब जानते हैं 6 का क्या करना है ये logic जो हमने इन दोना numbers के लिए यहां पर जो logic लगाया है वो ही logic 6 के लिए लगाना है 6 को क्या करो पहले 2 से multiply करो 6 multiply by 2 equals to कितना होता है 6 multiply by 2 सब जानते है 12 होता है 12 का एक ज्यादा कर दो 12 plus 1 12 plus 1 हमें कर देना है 12 plus 1 अगर हम करेंगे तो हमरे पास क्या आएगा 12 plus 1 करते हैं तो हमरे पास क्या आएगा 13 आएगा तो यहां पर कौन सा option सही हो जाएगा यह option यहां पर सही हो जाएगा एप जो समझे ले ना इस तरह से अगर आप logic पटा कर लेते हो हर नंबर के बीच का अपनेक्शन पर लेते हो तो आप आसानी से आसानी से यस नुमेरिकल रिजनिंग पार्ट में पता कर सकते हो तो इस तरह कि आपको प्रैक्टैस होने चाहिए जितनी जिदा आप practice करेंगे, आपका word analogy और numerical analogy strong होगी और जिसकी strong होगी, उसकी पूरी reasoning मैं मानता हूँ कि strong होगी Figural analogy बहुत ही आसान होती है, figures दे रखे होते हैं और answer figures बताने होते हैं तो reasoning का जाए यह 80%, 85% part आई आप अच्छी तरह से complete कर सकते हो तो अगर आपने logic find out करना सीख लिया है तो तो इसी तरह से आपको यह simple जो आपका general math से आपको squares पता होने चाहिए, cube roots पता होने चाहिए, cubes पता होने चाहिए यह सब अगर आपको पता हैं और अगर table सब को याद है, 20 तक सब को याद ही होती है table तो कोई मुश्किल काम नहीं है, logic को find out करना, number series देख नहीं है और क्या-क्या उसके पीछे logic लग सकता है, वो सारे logic साब को apply करने है तो जिस तरह जैसे मैंने इन दौनों questions में logic apply किये इसी से related, ऐसी question हर exam में SSC हुआ चाहे वो RRB का exam हुए, तो इन सब भी exams में इसी से question generally पूछे जाते है तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि square, square roots, cubes, cube roots सभी के याद कर लेने है कम से कम एक से लेकर 20, 1 to 20 तक क्या आपको square और square root और cube और cube root पता होने चाहिए, 1 से लेकर 10 तक मैंने लिखा है यहाँ पर अगर आप 1 से 10 तक भी याद कर लेते हैं, तो कोई problem नहीं है 1 का cube क्या होता है, 1 होता है, 1 का cube होता है, 1 और 1 का square भी 1 ही होता है 2 का square क्या होता है, 4, 4 का square root कौन है 2 4 दियान रखेगी, यह connection दियान रखेगा, 4 का square root कौन है 4 का square root is 2, तो 4 का square root पूछू तो 2 होता है, ठीक है, जिसे गनमूल कहते है 8 का cube root क्या होता है, वो 2 होता है, 2 का cube पूछू तो 2 का cube क्या है, 8 है तो इस तरह के सारे आपको square root, cube roots, squares और cubes आपको पता होने चाहिए तो अगर आपको इतना भी पता है आसानी से आप reasoning जो numerical analogy बहुत ही easy है word analogy से बहुत जाद़ easy है आप आसानी से इसको solve कर सकते हो अब मैंने यहां पर कुछ problems का set यहां पर दे रखिये है आप सबसे पहले video को post कर लें और खुद से यह जो मैंने six problems यहां पर आपके लिए लिखी हैं यहां पर इनको सबसे पहले आप वीडियो को post करने के अबद खुद solve करने की कोशिश करें तो अभी आप वीडियो को pause करते हैं ओके friends तो आपने problems को solve कर लिया होगा और hope कि आपके सभी के answers सही आए होंगे ठीक है और तो देखते हैं चेक करते हैं पहला जो है question वो ये कहता है 14.9 पहला question क्या कहता है 14.9 यह दियान रखेएगा 14 है confusion मत भी होएगा 14 है 14 ratio 9 proportion 26 ratio 26 तो क्या logic लग रहा है 14 के बाद 9 आ रहा है तो एक logic हम यह लगा सकते हैं देखिए इसमें 2 logic लग रहे हैं दौनों ही logic से मैं solve करके बताऊँगा जो first logic है first logic अगर मैं देखूँ तो बहुत ही easy है देखिए 7 multiply by 2 7 को अगर मैं 2 से multiply करो तो मिरे पास कितना आता है 14 आता है ठीक है और अगर मैं 7 और 2 को जोड दूँ 7 प्लस 2 कर दो तो मिरे पास क्या आता है 9 आता है ठीक है यानि कि पहला जो logic वो यह कहता है पहला नमबर क्या है 14 है ठीक है और अगर मैं 7 प्लस 2 कर दू तो 9 आ रहा है मतलब कि दूसरा उन दो नमबर का sum है दो नमबर से 7 और 2 उनका यहाँ पहला जो product दे रखा है पहला हमें क्या दे रखा है multiplication दे रखी जो पहला नमबर है 14 लेकिन वो दो नमबर 7 और 2 की multiplication है और जो 9 है वो दो नमबर 7 और 2 का sum है तो उसी तरह 26 की दो नमबर की क्या हो सकती है multiplication हो सकती है तो 26 के लिए देखें तो 13 टूजा 13 टूजा कितने होते हैं 26 होते हैं अब sum देख लो numbers का number क्या है 13 और 2 पता चल गए 13 प्लस 2 कर लो 13 प्लस 2 कितना होता है 15 होता है उसका सही answer क्या है 15 यानि कि इसका सही answer क्या है answer answer इसका लिख देते हैं answer 15 is the right answer ठीक है तो logic मैंने आपको बता दिया अब second logic इसका समझते हैं देकि second logic में थोड़ा सापको दिमाग लगाना पड़ेगा 9 टूसर कितने होता है उल्टा देखो मैंने यहाँ पर क्या देखा पहले 14 को देखा पर second logic में 9 को देखेंगे 9 टूसर कितने होता है 18 होता है ठीक है 9 multiply by 2 is equal to कितना होता है 18 होता है पर अगर मैं 18 में से 4 को minus कर दूँ ठीक है अगर मैं 18 वे से किसको minus कर दूँ 4 को minus कर दूँ ठीक है जो second logic है second logic क्या कहता है देखी द्यान से देखेगा यह रहा second logic यह लिख देता हूँ मैं second logic यह कहता है कि 9 को 2 से मैंने multiply करना है 9 को किस से multiply करना है 2 से multiply करना है 9 को अगर मैं 2 से multiply करूँगा तो मेरे पास क्या आएगा 18 आएगा और 18 में से मैं 4 को minus करूँगा तो मेरे पास क्या आएगा 14 आएगा तो उसी तरह अगर मैं इन दोनो numbers में से जो options दे रखे हैं उन में से मैं अगर किसी को भी 2 से multiply करूँ और उसको 4 में से minus करूँ तो मेरे पास क्या आना चाहिए 26 आना चाहिए तो वो number मेरे पास 15 ही है क्योंकि 15 को अगर मैं 2 से multiply करता हूँ तो मेरे पास क्या आता है 30 आता है और 30 में से मैं 4 को minus करता हूँ तो मेरे पास क्या आता है 26 आता है तो दौनों ही लॉजिक में, first logic और second logic दौनों ही लॉजिक में मेरे पास क्या सही answer आ रहा है 15 मेरे पास सही answer आ रहा है तो मैंने दौनों logic सही आपको यहां पर solve करके बता दिया ठीक है, hope कि आपका यह पहला जो first answer है वो बिल्कुँ सही आया होगा ठीक है, तो first logic, second logic दौनों हमने अच्छी तरह से समझ लिए यहां पर, ठीक है first logic में यह कहता था कि 14 जो number है, यह है क्या यह दरसल दो number 7 और 2 का product है, 7 multiply by 2 कितने होते हैं, 14 होते हैं तो दो numbers का sum कितना होगा, 7 plus 2, 9 होगा अब 26 के दो numbers का product है, 26, 13 और 2 का product है, तो 13, 2 होते हैं, 26 होते हैं, 15 होता है, 15 होता है, तो 15 is the right answer second logic में 9 को 2 से multiply करना है, ultra logic देखना है, 9 का 2 से, 9 का और 14 का relation देखना है, तो 9 को 2 से multiply किया, कितना है, 18 आया, 18 को 4 में से minus किया, कितना हो, 14 आते है तो 15 को 2 से multiply करो, कितना होगा, 30 होगा, 30 को 4 में से minus करो, कितना आया, 26 आया, तो कौन से सही answer होगा, 15 ही सही answer होगा, दोनों logic से हमने देख लिया अब second question पर आते हैं, तो second question बहुत ही easy है, 16, 56, 32 question mark, तो 16 और 15, 56 का क्या relation है, तो यहाँ पर देखिए, यह question थोड़ा सा उल्टा है, थोड़ा सा ट्रिपिकल है, इसको भी मैं आपको दौनों logic से solve करके बताऊंगा, first logic और second logic यह मैं दोनों आपको बताऊंगा, तो first logic बहुत ही easy है, पहले यह समझ लो, first logic में यह क्या कहता है, देखो, कैसे समझना है आपको question को, तो सबसे पहले trick देखनी पड़ीगी आपको यहाँ पर, 16 का 56 से relation मत देखो, 16 का 32 से relation देखो आप, 16 का 32 से क्या relation, 16 को किसे multiply करत हो, 16 multiply by 2, तो मेरे पास क्या आता है, 32 आता है, तो यहाँ, 56 का आप किसे relation होगा, question mark से होगा, कैसे होगा, into 2, 56 को किसे multiply करूँगा, 2 से multiply मैं करूँगा, तो 56 को भी मैं किसे multiply कर रहा हूँ, 2 से multiply कर रहा हूँ, 56 को अगर मैं 2 से multiply करता हूँ, 56 को अगर मैं 2 से multiply करता हूँ, 56 तो मेरे पास सही आंसर कौन सा होगा, बी होगा, जो फस्ट लॉजिक है, फस्ट लॉजिक मेरा क्या कहता है, कि 16, फस्ट और थर्ड नंबर को देखना है, तेको यहां तीन नंबर है, रेशो प्रोपोशन छोड़ दो आप, अगर आपको रेशो प्रोपोशन से सिफ के लिए होते हैं, आप रेशो प्रोपोशन से नहीं देखा करो, देखो 16, 56, 32, यह तीन नंबर है मेरे पास, तीनों नंबर में से आपको फस्ट और थर्ड नंबर के बीच में रेलेशन देखना है, मतब 16 और 32 के बीच में, और 2 और 4 नंबर के बीच में रेलेशन अपने आ 112, तो आंसर कौन सा हो गया, आंसर हमारे पास हो गया, अब B, आंसर B is the right answer, आंसर कौन सा हो गया, B, B is the right answer, यह C था है, यह B हो गया, ठीक है, तो यह first logic से हमने इसको देख लिया, अब आप पुछो कि second logic इसका क्या हो सकता है, तो second logic भी मैं आपको बता देता हूं, second logic, second logic, द 56 को मैं किस से डिवाइट करूं कि मेरे पास अंसर 16 आए, अब मुझे उल्टा देखना है, 56 का 16 से देखना है relation कि 56 का 16 से किस तरह का relation है, या फिर यह थोड़ा सा ट्रिपिकल होगा, अगर आप 16 का 56 से दूसरा relation देखें, देखो, 16 जो है, 16 की table को, 16, 7 जा कितने होते हैं, 16, 7 होते हैं, 16, 7 जा 112 होते हैं, अगर मैं 112 को 2 से डिवाइट करूं, 112 divided by 2, तो मेरे पास क्या आता है, 56 आता है, मतलब की, पहला जो लॉजिक है, 16, 7, 12 और 112 को 2 से डिवाइट किया, तो मेरे पास 56 आया, मतलब 16 और 56 का, तो मेरे पास काम हो गया, मुझे पहला लॉजिक पता चल 32 और question mark का क्या logic बनेगा तो 32 और question mark का ये logic बनेगा कि 32 को 32 को हमें किस से multiply करना है 7 से जैसे हमने 16 को 7 से multiply किया 112 आया 112 को 2 से divide किया कितना है 56 है उसी तरह 32 को आप 7 से multiply कर लो कितना हैगा 32 7 जा कितना होता है 32 को अगर मैं 7 से multiply करो तो मिरे पास कितना आता है 224 ठीक है तो मिरे पास कितना आता है 224 आता है अब इसको मैं किस से डिवाइट करना है मुझे इसको मुझे डिवाइट करना है 2 से, यह जो मिरे पास यह आंसर आया है 224 इसको मुझे किस से डिवाइट करना है 2 से divide करना है 224 divided by 2 Is equals to कितना होगा 112 तो दौनों में answer क्या आ रहा है मेरे पास 112 ही आ रहा है चाहब first logic देखें चाहब second logic देखें कि दौनों ही logics में answer मेरे पास क्या रहा है 112 तो इसका answer कौन सा होगा B होगा 112 ठीक है अब third question प्लाज़ा तो third question बहुत easy है इसके भी मैं आपको दो logics बदा दूँगा ठीक है इसके भी दो logics है तो first logic देखें first logic में आपको बहुत easy है वैसे तो सिर्फ इसमें एक logics से ही काम चला लेंगे है अपन ठीक है ज़्यादा इसको deeply नहीं समझेंगे हो कि 8 और 27 देखो जब भी आपको कोई भी cube दे रखे हो जैसे 8 और 27 तो आपको कोई भी series दे रखे हो जिसमें कोई भी cubes दे रखे हो तो आप जानते है 8 किसका cube है 8 है 2 का cube सभी जानते है 2 का cube क्या होता है 8 2 का घन 8 होता है 2 into 2 2 तो 2's are 4 4 2's are 8 तो 2 का cube है, 8 और 27 किसका है, 3 का है, 27 किसका है, 3 का है, ठीक है, 3 27 का cube root होता है, इसलिए 27 3 का cube है, जो 3 3 is the 9 and 3 is the 27, तो सब जानते हैं, कि cube 8 और 27 किसके हैं, 2 और 3 के हैं, तो आपको सबसे पहले logic यही समझना है, कि यहाँ पर logic यही लग रहा है, logic, जो first number है, यहाँ पर 8, 8 जो ह हैं, वो किसका cube है, 2 का cube है, 8 जो है 2 का cube है, और जो दूसरा number है 28, वो 27 से 1 ज्यादा है, मतलब 3 का cube, पहला number 2 का cube है, तो दूसरा number किसका होगा, 3 का cube, but 3 का cube plus 1 equals to 28, क्यों, क्योंकि 3 का cube क्या होता है, 27, 27 में एक जरो तो तो कितना आता है 28 आता है तो 8 और 28 का क्या relation है जो पहला number 8 है वो तो 2 का cube है दूसरा number 28 है वो 3 का cube से 1 ज्यादा है 3 का cube कितना होता है 27 27 में 1 जोड़ो तो कितना होता है 28 होता है तो इसी तरह यह logic आपको यहाँ पर लगाना है तो अब आपको समझ में आ गया इसमें भी जो second pair ह 27 और question mark का, उसमें कहा relation होगा 27 किसका cube है, वो देख लो 27 है 3 का cube 27 is the cube of 3 27 किसका cube है 3 का cube है तो यह दूसरा number है, वो किसका cube से एक ज़्यादा होगा, 4 की cube से यहाँ पर देख रहा हो ना, 8 किसका cube था 2 का cube था, तो अगला जो हुआ तो वो 3 का cube से एक ज़्यादा हुआ क्योंकि 2 के बाद कौन आता है, 3 आता है तो यहां 3 के बाद क्या आएगा, 4 आएगा अब 4 का cube क्या होता है 4 का cube, प्लस क्या कर देना है 1 कर देना है, तो 4 का cube होता है 64, 64 64 प्लस 1 कितना होता है 64 प्लस 1 इस इको रस तो सब जानते हैं 64 प्लस को नहोता है 65 तो हमारे पास आंसर क्या आया 65 ठीक है तो इस तरह से हमें यह लॉजिक्स तूंड के questions को solve करना है अगर आप logic ढूणने में माहर है logic अगर आपने पता कर लिया तो आप असानी से numerical analogy को solve कर सकते है थोड़ा सा typical हो सकता है पर बहुत ही easy है अगर आपको logic समझ में आ गया तो ठीक है तो logic समझ में आ चुका है वैसे 8 और 27 देखना है और कुछ love rice में नहीं करना है 8 किसका cube है 2 का cube है तो 28 किसी का cube नहीं है पर 3 के cube से एक ज्यादा है 3 का cube 27 होता है 27 से एक ज्यादा कितना होता है 27 तो 27 किसका cube है 27 तीन का है तो कुछन मार के जगे क्या आएगा 27 अगर 3 का है तो कुछन मार के जगे 4 के cube से एक ज्यादा होगा क्योंकि यहां 8 2 का cube था और 28 2 के 3 के cube से एक ज्यादा तो 27 यहाँ पर 3 का cube है तो कुशन मार के जगे जो number आएगा वो 4 की cube से एक ज्यादा होगा मतब 64 plus 1 65 65 is the right answer Yes Then कुशन number 4 पर आते हैं आप पन तो कुशन number 4 में logic बहुत ही easy है कुशन number 4 जो है वो 1, 1, 25 हमें 3 number दे रखे हैं 1, 1, 25 तो आसानी से पता चलता है कि 1 और 1 में क्या logic है 1 और 1 में क्या logic है तो देख सकते हैं 1 का square क्या होता है 1 का square हो या 1 का cube वो 1 ही होता है तो 1 का मैं यह square ले रहा हूँ पहले सबसे छोटा वाला लेते हैं direct cube में नहीं जाएंगे cube में जब जाएंगे option देखो पहले option देख लो option में cube मुझे नजर आ रहा है तो कोई भी cube बस 5 का cube नजर आ रहा है पर 625 की square भी नजर आ रहा है 625 की स्क्वायर है? 25 का है तो यहां मुझे square भी नजर आ रहा है इसलिए मैं पहले square लूँगा एक का square मेरे पस क्या होता है एक होता है तो 25 का square क्या होगा 25 का square होगा 625 इसका सही answer क्या होगा 625 तो answer D है तो बहुत ही easy था है एकदम simple सा इसका logic था तो answer क्या आएगा D आएगा ठीक है तो इस तरह के question आते हैं exam इस बार SSE के exam में बहुत ही हलकी questions आए है बहुत ही easy reasoning के question आए है जो कि आसा नहीं से अगर जिसने high level की practice की हुई है और logic वो अच्छी तरह से निकालना जानता है तो उसके लिए दो second का काम है logic पता करके answer निकालना ठीक है numerical analogy तो इस बार SSE में बहुत ही easy आई है तो real-based के exam में भी उम्मीद है कि reasoning जो है numerical analogy वो easy आनी चाहिए बट हमें हर तरह के questions की practice करनी है और अगर आप logic दिकाए basic सीख गए अगर आप किसी भी चीज़ का अगर आपको basic अच्छी तरह से आता है तो आपको कुछ tricks fix के चेकर में फसने की जरुवत नहीं है अब आसानी से question को solve कर सकते हो ठीक है इसकी कोई trick नहीं होती बस आपकी practice होती है कि आप कैसे जल्द से जल्द fastly logic को find out कर लेते हैं तो देखिए मुझे यही आपको सिखाना यहाँ पर मैं logic निकालना ही सिखाता हूँ और logic कैसे पता करता है तो मैं आपको बता जाता हूँ इसकी कोई trick नहीं होती या इसकी कोई sirup नहीं है कि कोई sirup अगर आप पी लेंगे तो आपको logic निकालना आजाएगा यह practice से होगा जितनी जदा आप practice करेंगे हर कुशन को बारिक से बारिक ली देखेंगे तो आपको यह चीज़े समझ में आएंगी तो 4 अब देखो फिफ्ट कुशन पर आते हैं 4, 67 और 5 कुशन मार्क यह कुशन थोड़ा सा ट्रिपिकर है ध्यान रखना लग तो ऐसा रहा है कि पहला जो कुशन में देखो देखो मैं आपको यहाँ पर show करके बताता हूँ कि अगर 4 जो है 4 का cube 64 होता है 4 का cube क्या होता है 64 64 में 3 जोड़ो तो कितना होता है 67 यह पहला logic बन रहा है कि 4 का cube कर दो क्या कर दो 4 जो है उसका क्या कर दो cube कर दो क्योंकि 4 का cube मेरे पास क्या आता है 64 आता है 4 का cube मेरे पास क्या होता है 64 होता है ठीक है और यह जो 64 आया है यह मेरे पास क्या आया है 64 आया है इस 64 में कितना जोड़ दो इस 64 में अगर आप 3 जोड़ दोगे इस 64 में अगर आप क्या जोड़ दोगे तीन जोड़ दोगे तो आप के पास क्या अंसर आएगा 67 अंसर आएगा अगर मैं यह logic अपलाए करूँ यह logic अगर मैं अपलाए करूँ किसमें 5 और कुशन मार के लिए तो मेरा अंसर क्या आना चाहिए तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा 5 का क्या करूँगा क्यूब करूँगा 5 का मैं क्या करूँगा क्यूब करूँगा तो मैंने 5 का क्या किया क्यूब किया 5 का मैंने क्यूब किया तो मेरे पास 5 का क्यूब मुझे सब को पता है कि 5 का कितना होता है 125 होता है 5 का क्यूब मेरे पास क्या होता है 125 होता है और अगर मैं 125 में कितना जोड दूँ तीन जोड दूँ क्योंकि मैंने यहाँ पर भी क्या जोड़ा है तो मेरे पास आंसर क्या आना चाहिए 128 मेरे पास क्या आना चाहिए यहाँ पर यहाँ पर ऑप्शन में 128 तो नहीं है 129 यहाँ पर ऑप्शन है तो किस तरह से इसको सॉलू करना है तो मैं आपको बता देता हूँ कि इस कुशन में logic यह लग रहा है logic क्या apply हो रहा है कि यहाँ पर 4 का cube 4 का cube कितना होता है 64 होता है और उस 64 में क्या जोड़ा गया है 3 जोड़ा गया है तो 67 मिला है मुझे तो उसी तरह अगर मैं 5 का cube करूँ 5 का cube करूँ 5 का cube मेरे पास होता है 125 और अगर मैं 125 में 3 जोड़ूँगा तो मेरे पास 125 आएगा पर मुझे 3 नहीं जोड़ना मुझे 4 जोड़ना है क्यों logic समझना है यहां पर 4 का cube किया था तो 3 जोड़ा यहां 4 यहां 4 से 1 कम 4 से 1 कम क्या होता है 3 होता है तो 4!! किया तो तीन जोडा, ठीक है, चार का क्यूब 64 हुआ, और उसमें चार से एक कम जोड़ लिया, मतलब 4-1, 3, तो तीन क्यों जोड़ा, क्यों किया 4 का क्यूब था, 4 का क्यूब था, तो जोडा क्या, तीन, 4 से एक कम, मतलब 64 plus 3 equals to 67, और यहां पर क्या है, 5 का क्यूब है, तो य गुमा फिरा के कुशन आता है, यहां पर देख सकते हैं, 4 का क्यूब क्या है, 64 है, 64 में 3 जोड़ा कितना हो था, 67, बिल्कुर सही रेलेशन समझ में आ रहा है, 4 और 67 का, तो 5 और क्या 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 रेलेशन होगा, तो 5 का क्यूब कर तो 125, अब गलती ही आप क्या करोगे, कि 125 म तो option match नहीं करेगा, पर तो आपको जोड़ना किया है, 4 ही जोड़ना है, 139, इसलिए option में यहां पर 128 नहीं दे रखाता, वरना confusion हो सकता है students को, कि 3 जोड़े या 4 जोड़े, option मैंने देखा पहले, अगर option में 128 होता, तो मैं 120 को ही सही करता, क्योंकि logic यहां पर 3 वाला ही लग जोड़ दो, उस नमबर के cube में, उस नमबर का एक कम जोड़ दो, मतलब 4 का cube 64 होता है, 64 में 1 का मतलब, 4 का 1 का मतलब 3, 3 जोड़ दो, 5 का cube 125 होता है, 5 का एक कम क्या होता है, 4, 4 जोड़ दो कितना हुआ, 125 प्रस 4, 139, तो इसका सही answer मेरे पास क्या आ रहा है, इसका सही answer आ र रिप्राय करदो 18-X में से 36 होते हैं, उस 36 में से 6 को माइनस करो, तो मेरे पास क्या आएगा? 30 आएगा, simple दी चीज़ है, 18-X ए 36, 36 में से 6 को माइनस करो, कितना होता, 30 होता है, तो,ब लोजिक जो है आपको लगाना है, 36 का डबल करो, 36 का क्या करो, डबल करो, 36 तूज है कितने होते हैं 72 सब जानते हैं और 72 में से किसको माइनस कर दो 6 को माइनस कर दो 72 में से 6 को माइनस करेंगे तो कितना आएगा 66 आएगा, आंसर कौन सा हो जाएगा D हो जाएगा Hope कि आपको यह logic समझ में आया होगा कि 18 टूजा 36 होते है और 36 में से 6 को माइनस करेंगे, तो 30, 36 तूजा 72 होते हैं, उसमें से किसको माइनस करेंगे, 6 को माइनस करेंगे, तो आंसर किया आएगा 66, 72 माइनस 6 कितने होते हैं, 66 होते हैं, hope कि आपको सभी questions के logic समझ में आये होंगे अगर नहीं समझ में आये तो आप इस video को दुबारा से reverse करके दुबारा देखिये एक बार और उसके बाद मेरे स्याप query जो भी problem है मुझे आप email कर सकते हो नीचे मेरा email है utkash.physicsworld038.gmail.com और आप मुझे facebook पे भी contact कर सकते हैं जो मेरा नीचे page का link देखा upg.education वहाँ जाके आप मुझे personal message कर सकते हैं तो thanks for watching और next session जो होगा वो बहुत सारी problems होंगी numerical analogies related और वो numerical analogy का last part होगा उसके बाद हम figural analogy start करेंगे thanks for watching and please subscribe, like and share my videos thanks again, have a nice day you